पाठ तीसरा, मुकदमा। गोविंद शर्मा, महाराज का दरबार। महाराज सिंहासन पर बैठे हैं। एक तरफ मंत्री व दरबारीगण बैठे हैं, सामने अन्य लोग बैठे हैं। महाराज, मंत्री जी, शिकायत करने वाले लोग आ गए हैं? मंत्री खड़े होते हुए, हाँ महाराज। महाराज, जिनके बारे में शिकायत आई है, क्या उन लोगों को भी यहाँ बुला लिया गया है? मंत्री, हाँ महाराज, आज सभी शिकायतें हवा और पानी के बारे में हैं। वे पास के कमरे में बैठे हैं। महाराज, ठीक है, मुकदमे की कार्यवाही शुरू करें। पहले पानी को बुलाया जाए। मंत्री इशारा करते हैं। भीगे कपड़े पहने एक लड़का हाजिर होता है। उसके कपड़े के भीतर छिपे टेप रिकॉर्डर से पानी के बहने की कलकल आवाज सुनाई दे रही है। पानी, महाराज की जय हो। महाराज, पानी, तुमसे इन लोगों ने शिकायत की है। यदि शिकायत सच साबित हुई तो तुम्हें राज्य के कानून के अनुसार दंडित किया जाएगा। पानी, महाराज, मुझे नहीं मालूम कि ये लोग मुझसे क्यों नाराज हैं। मैं एकदम निर्मल हूं महाराज। निर्मल मतलब स्वच्छ। मंत्री, महाराज, लोगों की पहली शिकायत यही है कि पानी अब निर्मल नहीं रहा है। ये नदियों और गहवरों में बहते समय गंदगी और बीमारियां अपने साथ बहाकर सब जगह पहुंचा देता है। गवर मतलब गड्ढा। पानी, महाराज, ये लोग पहले की तरह पानी की रखवाली नहीं करते हैं। पशुओं को जोहड़ के भीतर तैरने छोड़ जाते हैं। जोहड़ मतलब छोटा प्राकृतिक तालाब। पशु अपनी गंदगी तालाब में छोड़ जाते हैं। गांव की दूसरी गंदगी भी तालाब में फेंक दी जाती है। नदियों में कारखानों की गंदगी व शहर के गंदे नाले का पानी छोड़ा जाता है। महाराज, मैं अपने आप गंदा नहीं होता। मुझसे शिकायत करने वाले ही गंदा और दूषित कर। महाराज, भाइयों, आपके पास इसका क्या जवाब है? लोग आपस में फुसफुसाकर बातें करते हैं। फिर उनमें से एक बोलता है। एक, महाराज, ये तो मान लिया, पर कहीं बरसना कहीं नहीं बरसना, ये तो इस पानी की मनमानी है। पानी, नहीं महाराज, मुझ पानी की मर्जी कहाँ चलती है। जिधर ढलान हो, जहां का माहौल अनुकूल हो, वहां मुझे जाना ही पड़ता है।
ढलान मतलब उतार। इन लोगों ने पहाड़ियों को काटकर वहां मैदान बना दिए हैं, पेड़ काट डाले हैं, वन नष्ट कर दिए हैं। ऐसी जगह बरसात कैसे हो सकती है? वर्षा न होने के लिए भी यही लोग जिम्मेदार हैं। दूसरा, अधिक वर्षा के लिए कौन जिम्मेदार है? पानी। जो बादल बना है वो तो बरसेगा ही। फिर जहां वर्षा का पानी बहना चाहिए, जहां नदी बहनी चाहिए, जहां मेरे सुस्ताने की पुरानी जगह होगी, वहां तो मैं जाऊंगा ही। लोगों ने ऐसी जगहों पर घर बना लिए हैं। ऐसे घर तो डूबेंगे ही। मैं इनकी बनाई गलियों नालियों में घूमता रहूं, ये कैसे संभव है? लोग फिर आपस में बात करते हैं। तीसरा, महाराज, हमारा गांव सदियों से ऊंची जगह पर बसा हुआ है। सदियां मतलब सौ वर्ष का समय, शताब्दियां। हमने नीची जगहों पर कोई घर नहीं बनाया, फिर भी इस बार हमारा गांव बाढ़ का शिकार हुआ है। महाराज, पानी पागल हाथी की तरह चलता है, आंखें मूंद कर चलता है। आंखें मूंद कर चलना मतलब बिना सोचे विचारे चलना। पानी, नहीं महाराज, मैं देख कर चलता हूं, तभी तो ढलान की तरफ जाता हूं। कभी ऊंची जगह पर चढ़ने की कोशिश नहीं करता हूं। ये लोग जानते हैं कि इनके गांव के पास एक पहाड़ है। पहले उस पर बहुत से वृक्ष होते थे। पहाड़ से उतरते समय मैं वृक्षों के बीच में से होकर धीरे धीरे आता था और सीधे पानी के रास्ते यानी नदी नाले में बहता था। अब लोगों ने पहाड़ के वृक्ष साफ कर दिए हैं। मैं वहां से उतरता नहीं हूं, बल्कि लुढ़कता हुआ नीचे आता हूं। मुझे खुद पता नहीं चलता कि नीचे मैं कहाँ गिरूंगा। अगर वृक्ष होते तो ऐसा नहीं होता। इस बात के लिए ये गांव वाले ही जिम्मेदार हैं। महाराज, कोई और शिकायत? कोई नहीं बोलता। तुम्हारी चुप्पी इस बात के गवाह है कि तुमने भी इन कारणों को मान लिया है। तुम्हारा भला इसी में है कि अपनी गलतियां सुधारो और पानी को निर्मल तथा उपयोगी रहने दो। दूसरा दृश्य, वैसा ही दरबार। इस बार पानी की जगह हवा है। हवा बनी लड़की के पंख उड़ रहे हैं। पर्दे के पीछे रखे पंखे की हवा सीधे उस पर पड़ रही है। साय साय की हल्की आवाज आ रही है। महाराज, मंत्री जी, हवा के प्रति लोगों की क्या शिकायतें हैं? एक आदमी आगे आता है। आदमी, महाराज की जय हो। महाराज, आजकल हवा में खुशबू नहीं होती। ये हर समय हमारे यहाँ बदबू फैलाती है। इसकी बदबू के कारण रहना मुश्किल हो गया है।
हवा, महाराज, ये आरोप झूठा है। बदबू के कारण तो मेरा जीना कठिन हो गया है। अपने आप में मेरे पास न तो खुशबू है न बदबू। पहले ऐसा नहीं होता था। आजकल ये लोग मरे हुए पशु पक्षियों को यहाँ वहां डाल देते हैं। उनके कारण मैं बदबू वाली हो जाती हूँ। इनके कारखानों से निकली गंदगी और गैसें मुझ में घुल जाती हैं और ये बदबू दूर तक फैलती रहती है। मुझे याद है कि एक बार भोपाल के एक कारखाने से निकली जहरीली गैस मुझ पर सवार होकर दूर दूर तक फैल गई थी और कितने ही लोग रात में सोए हुए ही मौत के मुंह में चले गए थे। इन लोगों से कहिए कि ये गंदगी के ढेर ना लगाए, सफाई रखे, कचरे से कंपोस्ट खाद बनाए। मौत के मुंह में चले जाना मतलब जानबूझकर खतरा मोल लेना। आदमी, लेकिन तुम अचानक चलकर हमारी आंखों में मिट्टी डाल देती हो, सब कुछ तबाह कर देती हो। क्या इसका हमने तुम्हें न्योता दिया था? हवा, मैं किसी के निमंत्रण का इंतजार नहीं करती, चलना मेरा काम है। आप कहते हो तो लो, मैंने चलना बंद किया। हवा का चलना बंद हो जाता है, सभी घुटन महसूस करते हैं। मंत्री, अरे हवा रानी, नाराज मत हो, धीरे धीरे तो चलो, सांस लेना मुश्किल हो रहा है। तुम चलोगे नहीं तो लोग जिंदा कैसे रहेंगे? हवा बहने लगती है। महाराज, हवा के बारे में कोई और शिकायत? औरत, महाराज, हम अपने घर साफ सुथरे रखते हैं, पर हवा आंधी बनकर आती है और हमारे घर रेत और कूड़े से भर देती हैं। हवा तो बहे, पर आंधी क्यों? हवा, महाराज, आंधी से इनका मतलब मेरे तेज चलने से है। वैसे तो मैं हर समय बहती रहती हूँ, पर इन्हें जब गर्मी लगती है तो पंखा चलाकर मेरी गति बढ़ा लेते हैं। उसी तरह जहां भी हवा कम होती है, मैं तेजी से वहां जाती हूँ। जब मैं तेजी से चलती हूँ तो रेत, मिट्टी, कूड़ा आदि जो भी हल्की चीजें रास्ते में होती हैं, मेरे साथ उड़ने लगती हैं। ये अपने घर और दुकान साफ करके कूड़ा घर के आसपास गली में या सड़क पर डाल देते हैं। कई बार गांव के बाहर कूड़े के ढेर लगा देते हैं। इनका फेंका कूड़ा ही वापस इनके घरों में जाता है। महाराज, लोग अपने गांव या शहर में पॉलीथीन की थैलियां सड़कों पर फेंकते हैं। वे मेरे साथ उड़कर खेतों में फैल जाती हैं और फसलों को नुकसान पहुंचाती हैं। जैसी करनी वैसी भरनी, इसमें मैं क्या कर सकती हूँ? इसमें मेरा भी मन बड़ा दुखी होता है। जैसी करनी वैसी भरनी मतलब कर्म के अनुसार फल का मिलना।
महाराज, मैंने सबकी बात सुनी है। लोग हवा पानी से दुखी तो हैं, पर कसूर इनका नहीं है। लोगों को सफाई की आदत अपनानी होगी, तभी ये दूषित होने से बचेंगे। हमें चाहिए कि हम हवा और पानी को अपना दोस्त मानकर उन्हें नुकसान न पहुंचाएं और इन्हें प्रदूषण से बचाने के उपाय खोजें, उचित कार्यवाही करें। इसमें ही हमारा भला और बचाव है। लोग हवा पानी के प्रति दोस्ती का भाव दिखाते हुए चले जाते हैं।